पत्रो राया देखे मेरा नम मंजु सेनी पती का नाम सुनील सेनी मैं रवेर खेर थल कि रवेर थल है रवे थल खेर थल हाँ ठीक है मैं खेर थल जिला अलवर की रहने वाली हूँ कई बेठी है कई बेठी हो तो हाथ हिलाईए मैं मंजु सेनी पती का नाम सुनील सेनी मैं खेर थल जिला अलवर की रहने वाली हूँ गुरुजी मैं यह पत्र अपनी ननन जिसका नाम लाजबन्ति, पति का नाम राजिस सेनी है, जो अलवर के रहने वाले है, गुरुजी मैं बाबा की महिमा का क्या वर्णन करूँ, मेरी ननन लाजबन्ति की साधी को 20 साल हो गए थे, 20 साल में सारे डॉक्टरों को दिखा लिया सारा इलाज करवा लिया जगा जगा जाकर धोक लगवाली पचास बार गोदी भरवाली पर उसके संतान नहीं हुई गुरुदेव फिर मेरी ननन्द आपकी कथा पर टीवी पर सुनना प्रारम कर दी और हम सब को भी बताती थी उसको बीस साल हुए थे संतान नहीं हुई और ननन्द ने भगवान की कृपा से पशुपती वरत करना प्रारम करा सफेद आकडे की जड़ का प्रयोग करना प्रारम करा डॉक्टरों ने तो मना कर दिया था इकि इसको बच्चा नहीं होगा बीस साल के बाद मेरी ननन्द ने सफेद आकडे की जड़ तुम रुका जेका नाम लेकर शंकर जी पैसे 21 बार घुमा कर मंदिर में दोनों पती पतनी खड़े होकर शिवलिंग का दर्शन करते हुए लाल धागे में कमर में बांदली और घर आ गई गुरुदेव बाबा के मंदिर रोज जाने लगी जल चड़ाती बाबा से कहती बाबा सबकी जोली भरी है मैंने कथा में सुना है वो सीहर वाला महराज चिला चिला कर करता है सब को दिया तो मुझे क्यों छोड़ दिया बाबा बस 15 दिन निकले थे और गर्व ठेर गया 20 साल के बाद गर्व ठेरा गुरुदेव बीस साल के बाद गर्व ठेरा जब जाच सुरू ही डॉक्टरों की तो डॉक्टरों ने कह दिया कि इसके गर्व में जो बच्चा है वो बेकार है गला हुआ है उसके पाउँ बेकार है उस करा मंदिर जानना चालू करा एक नरियल वाला प्रयोक करा और बाबा की कृपा से डॉक्टर तो उस बच्चे को बाहर निकलवा रहे थे पर मेरी ननंद ने बच्चे को जनम दिया डॉक्टर ने उसका इलाज करा बच्चा पूरी तरह से स्वस्त है और उसका माइंड भी यह शिव है गुरुदेव यह बाबा की करपा नहीं तो और क्या है शिवतत्व है ओ घड़ी संकत तरकाल दर्शी कहला सिय भी नासिए खाली नाजिए